नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हो? तो दोस्तों, bihar police constable भर्ती की परीक्षा की तिथि जो है अब निकल के सामने आ रही है और इससे संबंधित आपको जल्द ही एक ऑफिशियल नोटिस देखने को मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों, bihar police constable की जो परीक्षा होनी है ना, उससे संबंधित एक पत्र जो है केंद्रीय चयन परिषद की तरफ से प्रत्येक जिला पदाधिकारियों को भेजा गया है और उससे संबंधित दिशा निर्देश जारी किया गया है कि एग्ज़ाम कैसे कराना है, कब कराना है, ये सारी बातें उसमें कही गई है। और दोस्तों उस पत्र में एक बात ऐसी भी कही गई है जिससे आप मान के चल सकते हैं कि इस बार जो परीक्षा होगी उसमें थोड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है। तो वो क्या बदलाव होगा दोस्तों, सभी कुछ हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ऐसे लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए। तो चलिए जानते हैं कि उस पत्र में क्या क्या बातें कही गई है और परीक्षा की तिथि कब कब रखी गई है, जिससे कि आपको तैयारी उसके अकॉर्डिंग करने में सहायता हो। ठीक है, तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये जो पत्र है वो केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती का कार्यालय से भेजा गया है और सभी जिला पदाधिकारी को भेजा गया है, बिहार के सभी जिलों में भेजा गया है जिला पदाधिकारियों को। और दोस्तों दिनांक आप देख सकते हैं नौ पाँच दो हज़ार चौबीस। ठीक है, तो इस पत्र में क्या कहा गया है कि दोस्तों केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती की जो विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार तेईस थी और टोटल जो पद था दोस्तों वो इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे था और उस पर जो है आवेदन पत्र मंगाए गए थे। जो लिखित परीक्षा की जो संभावित तिथि है दोस्तों वो यहाँ पर बताया गया है। और देखिए कि एग्ज़ाम डेट कब कब है, तो प्रस्तावित क्या है, तो सात आठ दो हज़ार चौबीस यानी सात अगस्त को, फिर ग्यारह अगस्त को दोस्तों, अठारह अगस्त को, इक्कीस अगस्त को, पच्चीस अगस्त, अट्ठाईस अगस्त और इकतीस अगस्त, यानी टोटल जो एग्ज़ाम होना है दोस्तों वो सब अगस्त में ही होना है। तो अभी तो मई का महीना चल रहा है, जून जुलाई यानी दो महीने तो ऐसे हो गए और इस महीने का अभी आधा महीना से ज़्यादा बाकी है और उसके बाद अगस्त में भी आधा आपको समय मिलेगा। तो लगभग समय है आपके पास दोस्तों कि आप जो है अपने तैयारी को पुनर्मूल्यांकन कर सकते हैं कि तैयारी किस तरफ आपकी जा चुकी है या जा रही है। ठीक है, तो देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है कि केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार तेईस के अंतर्गत बिहार पुलिस में सिपाही के रिक्त इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पदों पर जो चयन नियुक्ति होना है उसकी लिखित परीक्षा आयोजित की जाएगी दोस्तों। और लिखित परीक्षा हेतु संबंधित जिलाधिकारी अपने जिला के परीक्षा संयोजक जो एग्जाम कोऑर्डिनेटर होता है ना दोस्तों, वो मनोनीत किए जाते हैं। मतलब उनको एग्जाम कोऑर्डिनेटर बना गया बनाया गया है और उनको ही सारा व्यवस्था का काम देखना है जैसा कि कहा गया है। और इसमें सभी जिलों में जो परीक्षा आयोजित करने की जो तिथि है दोस्तों, जैसा कि मैंने ऊपर कह रखा है कि अगस्त में होगी और ये डेट आप देख सकते हैं। और जिस जिला के अंतर्गत जो एग्ज़ाम होगा वहाँ पर पूरी की पूरी संख्या दी गई है कि कितना सीटिंग कैपेसिटी रहेगा दोस्तों, एक जिला में कितना परीक्षार्थी जो है वो बैठाया जाना है और उससे संबंधित जो अनुलग्न है वो आपको मैं आगे दिखाऊंगा। तो उससे पहले देखिए यहाँ पर कि परीक्षा केंद्रों का निर्धारण कदाचार रहित वातावरण में लिखित परीक्षा संचालन की प्रक्रिया का सबसे पहला एवं महत्वपूर्ण चरण है। यानी दोस्तों पहले जो एग्जाम हुआ था वो आपको पता ही है कि वो कदाचार हुआ था उसमें और वो कैंसिल कर दिया गया था। तो अभी इसको रोकने के लिए हर संभव उपाय किए गए हैं और ऐसा निर्देश भी दिया गया है। तो देखिए सेंटर जो होगा दोस्तों वो गैर सरकारी भी हो सकता है, सरकारी भी होगा, निजी विद्यालय वगैरह हो गए, महाविद्यालय जो रहते हैं या विश्वविद्यालय के कैंपस होते हैं वहाँ पर भी हो सकता है, ठीक है। और जहाँ पर दोस्तों पहले एग्जाम हुआ है और कदाचार की शिकायतें आई थी वहाँ अब दोबारा परीक्षा केंद्र नहीं बनाया जाएगा, ऐसा इस पत्र में कहा गया है, ठीक है। और जो भी केंद्राधीक्षक वगैरह जो बनाए जाएंगे उनके अगर कोई भी सगे संबंधी उस सेंटर पर परीक्षा देते हो तो वहाँ पर भी वैसा अब नहीं होने दिया जाएगा, मतलब उन लोगों को नहीं बनाया जाएगा केंद्राधीक्षक, ठीक है। और देखिए यहाँ पर लिखा है कि यदि उन अच्छे महाविद्यालय उपलब्ध हैं जहाँ कदाचार मुक्त वातावरण में अच्छी तरह से परीक्षा ली जा सकती है तो अन्य विद्यालयों की अपेक्षा उन्हें प्राथमिकता दी जाए। यानी पूरा फोकस किया गया है दोस्तों कि कदाचार मुक्त परीक्षा हो और वैसे महाविद्यालय जो फुल प्रूफ हो एग्जाम कराने के लिए वहाँ पर परीक्षा जो है हो सकती है और वैसे विद्यालय को प्राथमिकता दी जाएगी। जो भी महाविद्यालय है, किसी भी बड़े इंस्टीट्यूट संस्थान है, उनको प्राथमिकता दी जाएगी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर दोस्तों क्या कहा गया, कृपया प्रत्येक प्रस्तावित परीक्षा केंद्र के लिए योग्य केंद्राधीक्षक की नियुक्ति भी कर दी जाए। यानी अब जो है केंद्राधीक्षक जो होते हैं एग्जाम सेंटर पर दोस्तों उनकी भी नियुक्ति करने की बात कही गई है। और केंद्राधीक्षक भिक्षक का कोई भी वार्ड संबंधी उन्हीं के परीक्षा केंद्र पर परीक्षार्थी न हो, ऐसा भी कहा गया है। जो मैंने पहले भी बताया कि उनका रिलेशन का कुछ नहीं होना चाहिए और जो केंद्राधीक्षक हो वो स्वच्छ सभी के हो, ठीक है। इस तरह से यानी पूरी तरह से कदाचार का जो है मामला नहीं होना चाहिए किसी तरह से, वो यहाँ पे कहा गया है। तो ये तो पेमेंट की बात होगी क्योंकि जो भी सेंटर अलॉट होगा उसमें जो है वो सरकार की तरफ से पेमेंट किया जाता है, तो ये यहाँ पे बात की गई है, ठीक है दोस्तों। तो अब एक चीज़ और भी देखें यहाँ पर कि परीक्षा की जो से अरेंजमेंट है दोस्तों वो इस तरह से की गई है कि एक ही पाली में परीक्षा ली जाएगी और यही बड़ा बदलाव है दोस्तों, क्योंकि दो पालियों में होता था और आपने देखा होगा कि पिछले बार तो प्रथम पाली में ही जो है वो कदाचार ज़्यादा हुआ था। तो अभी एक ही पाली में एग्ज़ाम होगा और दोबारा सेकंड जो होता है उसमें एग्ज़ाम नहीं होगा। तो हो सकता है दोस्तों कि कदाचार इससे न हो, लेकिन फिर भी देखें क्या होता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए कि विदित हो कि लिखित परीक्षा संपन्न कराने हेतु जिला प्रशासन के स्तर से प्रतिनियुक्त पदाधिकारियों एवं कर्मियों को दिए जाने वाले मानदेय राशि परिषद द्वारा प्रत्येक जिलाधिकारी के पे I D में भेजेगी। ये तो पेमेंट की बात हुई जो मैंने कहा अभी। यहाँ देखिए कि जो यहाँ जो दिया गया है डेट उसको ध्यान में रखते हुए परीक्षा केंद्रों के संबंध में उपयुक्त सूचनाएं बीस पाँच दो हज़ार चौबीस यानी दोस्तों इसी बीस मई तक पहुंच जाना चाहिए। ईमेल आईडी पे मांगा गया है ताकि जो है जो अगस्त में परीक्षा की जो तिथि यहाँ पर दी गई है उसके अकॉर्डिंग परीक्षा जो है वो कराई जा सके, ठीक है। और फिर से यहाँ पर कहा गया कि परीक्षा की प्रस्तावित तिथि है सात अगस्त, ग्यारह अगस्त, अठारह अगस्त, इक्कीस अगस्त, पच्चीस अगस्त, अट्ठाईस अगस्त और एक अगस्त को एक पाली, ठीक है, यानी फर्स्ट सीटिंग पाली होगा, यानी चाहे सेकंड भी होगा लेकिन पहले नहीं होगा, मतलब अगर दूसरे सेकंड टाइम में होगा तो पहला नहीं होगा, यानी कोई भी एग्जाम होगा दोस्तों तो एक ही पाली में होगा, चाहे वो दोपहर के बाद हो या दोपहर के पहले हो, ये मेरा कहने का तात्पर्य है, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग ही परीक्षा होगी। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं कि अध्यक्ष केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती बिहार की तरफ से ये लेटर जो है वो साइन किया गया है और आप कॉपी टू देख सकते हैं, पूरे मुख्य सचिव को, पुलिस महानिदेशक, प्रमंडलीय आयुक्त सभी को भेजा गया है कार्यवाही हेतु, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। और ये दोस्तों यहाँ भी देखिए कि जो प्रपोजल सीटिंग जो अरेंजमेंट है यहाँ पर कैपेसिटी बनाई गई है कैंडिडेट की, एग्जामिनेशन जो जिस तरह से दिया गया है यहाँ पे, तो आप देखिए कि पटना में सबसे ज़्यादा पालीवार वांछित सीट रखा गया, नहीं लगभग पैंतीस हज़ार जो है यहाँ पर कैपेसिटी बनाई गई है, ऐसा रिक्वायरमेंट मांगा भी गया है। नालंदा में देखिए बीस हज़ार, गया पच्चीस हज़ार, जहानाबाद जो है देख सकते हैं यहाँ पे सात हज़ार है। उसके बाद देखिए औरंगाबाद भी है बारह हज़ार का, नवादा है दस हज़ार, भोजपुर ज़िला में पच्चीस हज़ार के आसपास है। फिर आप देखिए इधर बीस हज़ार रोहतास में भी सीटिंग कैपेसिटी काफ़ी अच्छी है, मुजफ्फरपुर हो गया, वैशाली हो गया, ये सब में ज़्यादा ज़्यादा जो है सीटिंग कैपेसिटी रहेगी दोस्तों। यहाँ देखिए सीवान में भी है, सारण छपरा में भी अच्छा खासा है, गोपालगंज में तो खैर सात ही हज़ार है, मधुबनी में साढ़े दस हज़ार के आसपास है दोस्तों, बारह हज़ार यहाँ देख सकते हैं समस्तीपुर में, और बाकी में आठ हज़ार साढ़े आठ हज़ार इस तरह का सीटिंग कैपेसिटी बनाया गया है। यहाँ देखिए आप कटिहार में दोस्तों जो रखा गया है वो दस हज़ार का है, भागलपुर में पच्चीस हज़ार है, यहाँ भी अच्छा खासा सीटिंग कैपेसिटी बनाने के लिए कहा गया है। मुंगेर दस हज़ार, बांका भी दस हज़ार दोस्तों, ठीक है। अब यहाँ पर देख लीजिए और भी यहाँ देखिए साढ़े दस हज़ार जो यहाँ पर रखा गया वो बेगूसराय में है, बाकी में आठ हज़ार है, सात हज़ार है, छः हज़ार है, यानी टोटल कह सकते हैं दोस्तों कि ये सीटिंग कैपेसिटी है, यानी इतनी क्षमता जो है प्रस्तावित है, ए, मतलब ए, इतने लोगों का बैठने का स्थान जो है किसी भी विद्यालय हो, महाविद्यालय हो, निजी विद्यालय हो में होना चाहिए, पूरी व्यवस्था होनी चाहिए, ठीक है। और देखिए टोटल जो सीटिंग है चार लाख छियासी हज़ार है, यानी कह सकते हैं दोस्तों कि फॉर्म जो स्क्रूटनी के बाद जो अच्छ, मतलब सही फॉर्म पाए गए हैं उन लोग का एडमिट कार्ड जारी होगा, वो लगभग यही होंगे चार लाख छियासी हज़ार, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग जो है सारे जो विद्यालय में सीटिंग कैपेसिटी बनाई गई है वहाँ पर उसी तरह से एग्ज़ाम लिया जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये सारी बातें समझ में आ गई होगी। फिर भी आपके मन में कुछ क्वेरीज है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में किसी ऐसे अन अपडेट के साथ। अगर दोस्तों ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद।